Exercise 14.2 का क्वेश्चन नंबर 2, सेकंड क्वेश्चन में दिया है give the order of rotational symmetry for each figure. तो यहाँ देखो कुछ फिगर्स बना हुआ है, ड्रॉ किया हुआ है। अब इस फिगर को हमको देख के ये बताना है कि उसका rotational symmetry का ऑर्डर कितना होगा। rotational symmetry का ऑर्डर कैसे फाइंड आउट करते हैं मैं आपको बता चुका हूँ। आपको सिर्फ 4 डिग्री में उसको रोटेट करना है और ये देखना है कि, अ, वो ओरिजिनल पोजीशन में कितने बार आता है। वो 4 डिग्री क्या होता है, पहले 90 डिग्री में उसको आपको रोटेट करना है, 90 डिग्री के बाद में आप उसको 180 डिग्री में रोटेट करेंगे, फिर उसके बाद 270 डिग्री और फाइनली 360 डिग्री। तो जो 360 डिग्री होगा वो तो उसका ऑर्डर होगा ही, एक बार कम से कम होगा ही, और उसके अलावा वो कितने बार फिर से उसी पोजीशन में अपने मतलब जो, अ, पहला उसका इमेज होगा उस पोजीशन में आ रहा है, ये आपको देख चेक करना है। ठीक है, तो चलिए इसको एक काम करते हैं, व्हाइट बोर्ड में अपन सॉल्व करते हैं। तो देखो सेकंड क्वेश्चन का जो पहला डायग्राम दिया हुआ ए, ठीक है, यहाँ पर इस तरीके का एक डायग्राम दिया गया है, ये ऐसा कुछ है। तो अब देखो ये बीच में इसका सेंटर पॉइंट है, ठीक है। तो अगर इसको रोटेट करेंगे, ठीक है, तो रोटेट करने पर एक बार यहाँ पर ये इस तरीके से पहले बनेगा 90 डिग्री का, ठीक है, और उसके बाद फिर से इसको रोटेट करेंगे 180 डिग्री में, तो अगेन ये सेम पोजीशन में आ जाएगा ऐसे, ठीक। उसके बाद फिर 270 डिग्री में अगर इसको रोटेट किया जाए तो फिर से 270 डिग्री में ये ऐसा बन जाएगा, ठीक है, ये वाला फिर से इधर आ जाएगा तो ये 270 डिग्री बन जाएगा, और फिर से इसको जब 360 डिग्री में रोटेट किया जाएगा तो अपने ओरिजिनल पोजीशन में ये वापस आ जाएगा ऐसा, ठीक है। तो ये इसका सेंटर पॉइंट है, इस यही से इसको रोटेट किया जा रहा है, ठीक है। जैसे आप इसको रोटेट करते जाओगे तो आप देखो इस रोटेशन के दौरान सिर्फ 2 बार ये अपने ओरिजिनल पोजीशन में आ रहा है, ठीक है, ये ओरिजिनल है। इसके बाद हम इसको 4 बार रोटेट किए, 4 बार क्या एक्चुअली क्या है, इसको आप कंप्लीटली रोटेट करो, जितने बार ये अपने ओरिजिनल पोजीशन में आपको दिखाई देगा, अपना ओरिजिनल इमेज इसका दिखाई देगा, वही इसका ऑर्डर होगा इस rotational symmetry का, ठीक है। तो 4 बार तो हम बेस लेके चलते हैं कि 90 डिग्री, अ, 180 डिग्री, 270 डिग्री, 360 डिग्री। और ज़रूरी नहीं है कि आपको सिर्फ 4 बार ही, 4, अ, एंगल में ही रोटेट करना है, आप इसको कंप्लीट रोटेशन करना है हमको, ठीक है, कंप्लीट रोटेशन करना है, और जितने बार वो अपने, अ, ओरिजिनल इमेज के साथ मैच करेगा वो उसका ऑर्डर हो जाएगा। तो यहाँ देखो ये पहले बार देखो यहाँ पर एक 180 डिग्री में एक बार मैच कर रहा है, तो ये इसका फर्स्ट ऑर्डर हो गया। सेकंड में फिर ये अलग हो गया, यहाँ पर अगेन जब वो 360 डिग्री में वो रोटेट, रोटेट होके वापस अपने ओरिजिनल पोजीशन में पहुंचेगा तो फिर से ये उसी ऑर्डर में आ जाएगा या उसी शेप में आ जाएगा। तो इसका जो ऑर्डर है वो कितना हो जाएगा, 2, ठीक है। आगे देखते हैं इसका बी।
बी में आप ध्यान दोगे तो यहाँ पर इस तरीका का डायग्राम, ये क्रॉस बना हुआ है और ये वाले एंगल का मेजरमेंट दिया हुआ है 80 डिग्री, ठीक है। अब आप देखो कोई भी स्ट्रेट लाइन जो होता है वो 180 डिग्री का होता है, तो अगर ये 80 डिग्री का है तो इस लाइन को अगर हम देखेंगे तो ये वाला जो एंगल होगा ये 100 डिग्री का होगा, तभी ये जो लाइन है ये 180 डिग्री का बनेगा, ठीक है। अब आप जब इसको रोटेट करोगे तो ये इस तरीके से बनेगा, ठीक है। यहाँ पर 80 डिग्री आ जाएगा और ये वाला 100 डिग्री रहेगा, ठीक है। ये 90 डिग्री में हम रोटेट कर लिए पहले, उसके बाद इसको 180 डिग्री में रोटेट करेंगे तो ये इस तरीके से आएगा, ये 80 डिग्री नीचे आ गया और ये वाला 100 डिग्री रहेगा, ये 180 डिग्री में, ठीक है। फाइनली फिर इसको एक बार और रोटेट करेंगे 270 डिग्री में, तो 270 डिग्री में फिर से ये ऐसा आ जाएगा, यहाँ हो जाएगा 80 डिग्री, ठीक है, और ये रहेगा 100 डिग्री। और उसके बाद जब फाइनल इसको रोटेट करेंगे इसके ओरिजिनल पोजीशन में आएगा, यहाँ पर ऐसा अगेन 80 डिग्री और ये वाला रहेगा 100 डिग्री। तो इसका जो ओरिजिनल इमेज है वो सिर्फ दो बार हमको मिल रहा है यहाँ पर, ठीक है। एक 180 डिग्री मिल रहा है, सेम एज इट इज़ बन रहा है, ठीक है, ये हो गया इसका ऑर्डर 1। और दूसरा जब 360 डिग्री में वापस अपने ओरिजिनल पोजीशन में पहुंच रहा है तब फिर से इसका सेम इमेज बन रहा है, यानी कि इसका इस रोटेशनल, अ, symmetry का जो ऑर्डर होगा वो ऑर्डर होगा इसका 2, ठीक है। ऐसे ही किसी भी इमेज को रोटेट करना है, ज़रूरी नहीं कि इस चार एंगल में ही रोटेट किया जाए, 90, 180, 270, 360, आपको कंप्लीट रोटेशन करना है, 10, 20, 30, 40 डिग्री से लेकर कंप्लीट रोटेशन करना है और उसके बाद ये देखना है कि कितने बार वो अपने ओरिजिनल इमेज से मैच कर रहा है, जितने बार मैच करेगा वो उसका ऑर्डर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक सी देखते हैं, इसका सी जो प्रॉब्लम है, सी में एक इक्विलैटरल ट्राइंगल दिया हुआ है, ठीक। अब इक्विलैटरल ट्राइंगल का ये सेंटर है, अगर इसको रोटेट करेंगे तो फिर से ये सेम रहेगा, ठीक है। फिर से रोटेट करेंगे तो फिर से ये सेम रहेगा, फिर से रोटेट करेंगे तो फिर से सेम रहेगा। अब देखो इसको सिर्फ 3 बार रोटेट करना है, 3 बार से ज़्यादा अपन रोटेट करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि इसके 3 साइड्स हैं, ठीक है। तो 3 बार ही इसको, आ, आप कितने बार भी, अब यहाँ तक ऐसे आएगा तो ये सेम तो दिखेगा नहीं, जब ये इस एंगल पर मुड़ जाएगा तभी सेम दिखेगा, ठीक है। 3 बार रोटेट करने पर हमको ये सेम इमेज मिलेगा। 3 बार रोटेट करने का मतलब ये नहीं है कि इसको सिर्फ यहाँ से यहाँ तक पहुँचा दिया, ये कंप्लीट रोटेट हो रहा है, ठीक है। रोटेट होते हुए जब ये वाला पोजीशन यहाँ पर पहुँच गया तब ये सेम एज इट इज़ दिखने लगा, फिर से जब ये वाला पोजीशन यहाँ पहुँच गया तो सेम दिखने लगा, और फिर जब ये वाला पोजीशन यहाँ पहुँच गया तो फिर से सेम दिखने लगा, ठीक है। तो इसका रोटेशनल, अ, symmetry का जो ऑर्डर होगा वो 3 होगा, ठीक है। आप इस तरह का जो इमेज रहेगा जिसमें क्लोज्ड पाथ बना होगा उसमें आप उसके कॉर्नर्स को या उसके, अ, साइड्स को देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हो, बता सकते हो कि कितने बार ये जब रोटेट होगा तो कितने बार अपने ओरिजिनल पोजीशन में आएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसको मैं रब करता हूँ। नेक्स्ट है डी में देखोगे तो आप इस तरह का एक इमेज बना हुआ है, ये यहाँ से ऐसा, ये ऐसा और ये ऐसा। अब ये एक फ़ैन की तरह दिख रहा है, ठीक है। अगर इसको रोटेट करेंगे तो सेकेंड टाइम में भी ये ऐसा ही ड्रॉ होगा, ऐसा ही बनेगा, ठीक है, यहाँ से ऐसा और ये ऐसा, ठीक है। फिर से इसको अगर रोटेट किया, पॉइंट अगर ले ले, सपोज इसको ओ ले लेते हैं, तो ये पोजीशन अभी यहाँ पर पहुँच गया है, ठीक है। इसके बाद फिर रोटेट करेंगे तो ये ओ यहाँ पर पहुँच जाएगा, तीसरे बार फिर रोटेट करेंगे तो ये ओ यहाँ पर पहुँच जाएगा, फिर चौथे बार रोटेट करेंगे तो ये जो ओरिजिनल पोजीशन है अपने ओरिजिनल पोजीशन में आ जाएगा। तो आप देखो इसका कॉर्नर अगर गिनेंगे वन टू थ्री फोर, इसका ऑर्डर ऑफ symmetry भी फोर ही आ रहा है, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है कि अगर कोई, आ, लाइन आप ड्रॉ कर लिए, जैसे कि ये वाला, आ, था तो इसमें अपन काउंट कर लिए वन टू थ्री फोर, तो उसका rotational symmetry का ऑर्डर फोर हो गया, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ, इस तरीके से ऐसा कई बार होता है, ठीक है। आगे हम और देखेंगे एग्जाम्पल, उसमें आपको समझ में आ जाएगा। डी के बाद ई में देखते हैं, ई का जो प्रॉब्लम है वो इस तरीके का है, ठीक, और ये इसका सेंटर पॉइंट दिया हुआ है। अब आप देखो इसको पहले ऐसे रोटेट करेंगे तो एक बार ऑर्डर ऑफ symmetry सेम रहेगा, ठीक है। ऐसे रोटेट किए, या मान लो से इसको ए दे देते हैं नाम, तो ऐसा रोटेट करेंगे तो ए यहाँ पर आ जाएगा, फिर इसको रोटेट करेंगे तो ए यहाँ पर आ जाएगा, सेम डायग्राम रहेगा, फिर रोटेट करेंगे तो ए यहाँ पर आ जाएगा, सेम डायग्राम रहेगा, ठीक है। तो चार बार रोटेट करने पर ये भी इमेज, इसका जो ऑर्डर ऑफ symmetry रहेगा वो भी फोर होगा, क्योंकि चारों बार ये सेम आएगा, ठीक है। अब देखो इसको अगर इस पोजीशन में अगर आएगा, ये जब रोटेट होते हुए एक समय आएगा कि इस पोजीशन में भी रहेगा, ठीक है। तो इस पोजीशन में आप देखो ये सेम एज it is नहीं दिख रहा है, रोटेट करते हुए ये जितना भी एंगल बन रहा होगा, सपोज थर्टी डिग्री का एंगल बन रहा है तो थर्टी डिग्री के एंगल में ये सेम नहीं है, ठीक है। ये सेम कब आएगा, जब ये नाइन्टी डिग्री में रोटेट हो गया, फिर वन एटी में रोटेट हो गया, टू सेवेंटी में रोटेट हो गया, फिर वापस थ्री सिक्सटी में रोटेट हो गया, तो ये सेम इमेज दे रहा है, इसलिए इसका ऑर्डर ऑफ symmetry फोर हो गया, ठीक है। आगे देखते हैं एफ में। एफ में एक पेंटागन बना हुआ है, ठीक है। अब पेंटागन में आप साइड काउंट कर सकते हो, देखो यहाँ पर पेंटागन है तो इसको आप पांच बार रोटेट करोगे, ठीक है, ये आ, इस तरीके से, ठीक, इसको पांच बार, एक one two three four five corners हैं इसके, तो जब रोटेट होते हुए पांच बार रोटेट होगा तो इसका ऑर्डर ऑफ symmetry फाइव हो जाएगा, क्योंकि पांच बार ये मैच करेगा उससे, ठीक है। तो क्या होगा कि एक्चुअली ये एक रेगुलर पेंटागन है तो इसके सब साइड्स इक्वल हैं, तो जितने बार जैसे आप फर्स्ट टाइम रोटेट करोगे तो एक बार मैच करेगा, फिर रोटेट करोगे तो दोबारा मैच करेगा, फिर रोटेट करोगे तो तीसरे बार मैच करेगा, ठीक है। ऐसे करके ये पांच बार एक, एक रोटेशन में, एक 360 डिग्री के कंप्लीट रोटेशन में पांच बार आपको, अ, सेम इमेज दिखाई देगा, तो इसका ऑर्डर ऑफ symmetry जो है फाइव हो जाएगा। इसको मैं रब करता हूँ एक बार और देखते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट देखते हैं जी। तो जी में देखो एक स्टार बना हुआ है और ये स्टार जो है ये इसके छः कॉर्नर्स हैं, ठीक है। इस तरीके से यहाँ से ये ऐसा है और ये तीन, चार, पाँच और ये छः, ठीक है, इस टाइप का स्टार बना हुआ है, प्रॉपरली नहीं बना है लेकिन सिर्फ उसके आप काउंट करोगे तो उसके छः कॉर्नर्स, 1 2 3 4 5 6। तो इसको भी अगर आप देखो जब फर्स्ट टाइम आप रोटेट करोगे तो ये ज़ीरो यहाँ पर आ जाएगा, सपोज यहाँ पर ओ है तो ये ओ यहाँ पर आ गया, तो एक ऑर्डर ऑफ symmetry क्योंकि मैच करेगा एज इट इज़। फिर दूसरे बार यहाँ पर जब ये आ जाएगा ये ज़ीरो, सेकेंड टाइम फिर मैच करेगा, फिर ओ यहाँ पर आ जाएगा तो फिर से ये मैच करेगा, तो ऑर्डर ऑफ symmetry 3 हो गया। फिर रोटेट करोगे सेंटर पॉइंट से, फिर रोटेट करोगे तो ऑर्डर ऑफ symmetry यहाँ 4 हो जाएगा, क्योंकि ये ओ जो है अब यहाँ पर है, ठीक है, ये रोटेट हो रहा है मतलब ये ओ पहले यहाँ है तो फर्स्ट ऑर्डर ऑफ symmetry, फिर सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, यहाँ पर फिफ्थ, और फाइनली जब अपने ओरिजिनल पोजीशन पहुंचेगा तो 6 बार। तो इसको रोटेट करने पर 6 बार ये अपने ओरिजिनल पोजीशन में दिखाई देगा, तो इसका ऑर्डर ऑफ symmetry हो जाएगा 6, ठीक है। एक और देखते हैं, लास्ट में एक एच दिया हुआ है, एक, अ, डायग्राम ऐसा कुछ बना हुआ है, इसको मैं प्रॉपर ऐसा तो नहीं बनाऊंगा, मैं आपको बता रहा हूँ, ये ऐसा करके और ये यहाँ से फिर ये ऐसा, ठीक है, इस टाइप का डायग्राम है। अब देखो इसको आपको रोटेट करके आपको समझ में आ जाएगा, जब आप रोटेट करना शुरू करोगे तो ये इधर से यहाँ से पहुँचते हुए यहाँ तक पहुँचेगा, ठीक है। तो अगर ये यहाँ पहुँचेगा तो ये यहाँ आ जाएगा और ये यहाँ चले जाएगा, तो पहला ऑर्डर ऑफ symmetry हो गया, एक बार तीनों मैच कर लिए। फिर अब ये वाला पोजीशन यहाँ पर है, ठीक है, इसको नाम दे देते हैं ए, ए यहाँ पर पहुँच चुका है, ठीक है, अब ये यहाँ पर हो गया। अब ये फिर से जब रोटेट करेंगे इसको तो ये वाला जो पोजीशन है वो यहाँ आ जाएगा, तो ये ए हो गया, ठीक है। फिर से जब फाइनल रोटेट करेंगे तो ये फिर से अपने पोजीशन में पहुंच जाएगा। तो इसको रोटेट करने पर 3 बार इसका ऑर्डर ऑफ symmetry जो है वो थ्री, थ्री होगा, क्योंकि 3 बार ये अपने ओरिजिनल पोजीशन में दिखाई देगा, <coughs> ठीक है। तो ये एक्सरसाइज 14.2 का सेकंड क्वेश्चन हो गया और इसी के साथ ये एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट वीडियो से अपन आगे का पोर्शन देखेंगे।